हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आशीष, आप देख रहे हैं आपका प्यारा चैनल नर्सिंग गुरुजी। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज काफ़ी अच्छी वैकेंसी बताने वाला हूं। अगर अभी तक आपने इस वैकेंसी को अप्लाई नहीं किया है तो प्लीज़ अप्लाई कर लीजिए। सैलरी काफ़ी हद तक ठीक है और पोस्ट भी लिटिल बिट ठीक है, ठीक है। और विदाउट एक्सपीरियंस पे आप वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हो और कोई फीस आपकी नहीं लगने वाली। केवल आपको मेल आईडी पे एप्लीकेशन फॉर्मेट जो मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो के एंड तक, वो आपको सेंड कर देना है। कब तक? बारह एक यानी कि बारह जनवरी तक आप मेल आईडी पे सेंड कर सकते हैं। चलिए पूरी डिटेल के लिए बने रहे वीडियो के साथ और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक तो ठोकना ही है। चलिए application for the other detail can be obtain from BHU की वैकेंसी रहने वाली है, बनारस हेल्थ यूनिवर्सिटी जो कि वाराणसी के अंदर वैकेंसी निकली है। इसका रिटन एग्जाम होगा, देन आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। चलिए आगे मैं डिटेल बता देता हूँ। डेट मैंने आपको बता ही दी है कि बारह जनवरी तक पाँच बजे तक आप मेल आईडी सेंड कर सकते हैं। अपनी मेल आईडी से आपको एक फॉर्मेट में आपको देने वाला हूँ, वो आपको सेंड करना है। उसमें candidate should be fill application form पर फॉर्म परफॉर्म आपको देने वाला हूँ। Send the relevant document certificate along with recent photograph through email only. केवल ईमेल से आप सेंड कर सकते हो, ऑफिशियल वेबसाइट पे ऐसा कोई नहीं है, केवल आपको मेल पे ही सेंड करना पड़ेगा। क्या मेल आईडी है वो मैंने आपको यह सिलेक्ट कर ही दी है जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आई है, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसे छोटी बड़ी वैकेंसी के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आगे बता देता हूँ कि इसके अंदर क्या रहने वाला है, डेट और सारा कुछ इसके अंदर दे रखा है। मैं आपको बता दूँ रिटर्न टेस्ट जो होगा वो पंद्रह जनवरी को होगा और जो एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा वो बी एच यू के अंदर ही रहने वाला है। और जो स्किल टेस्ट होगा इसका पंद्रह जनवरी को स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। वेन्यू ऑफ स्किल टेस्ट वो भी सेम जगह है और प्लेस चेंज है, डेट सेम है, ठीक है। तो उसमें क्वालिफाई आप हो जाओगे तो स्किल टेस्ट आपको सेम डे को ही देखने को मिलेगा, तो ये काफ़ी हद तक ठीक रहेगा आपके लिए, ठीक है। और कोई डिटेल है तो वो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप देख सकते हो। चलिए देख लीजिए, the candidate should been all relevant documents and certificate on the day of examination and skill test. Please check BHU website, यानी कि आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपके लेके जाने हैं क्योंकि सेम डेट को ही आपका एग्जाम होगा, सेम डेट को ही आपका क्या होगा, स्किल टेस्ट होने वाला है। बीएचयू हिंदू यूनिवर्सिटी आपको आप पोस्ट बताने वाला हूं अभी। ये एप्लीकेशन फॉर्मेट आप देख ही सकते हो, स्टाफ नर्स की पोस्ट है और ये आपको पूरा फिल करना है। और मेल आईडी मैंने आपको बता ही दी है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो डेफिनेटली आप इसमें लगा सकते हैं। एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आप इसमें डाल सकते हैं, सिग्नेचर आपको करना है, फोटो आपको लगानी है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ पोस्ट कितनी रहने वाली है। पोस्ट आपकी जनरल की टू रहने वाली है एंड ओबीसी की वन एंड एस की वन पोस्ट, ये कोई वैकेंसी अप्लाई नहीं करता, तो ऐसी वैकेंसी पे आपका फोकस ज़्यादा रहना चाहिए। तो प्लीज़ इस वैकेंसी को ज़रूर अप्लाई कर दीजिए एक बार, हो सकता है कि आपको ये पोस्ट मिल ही जाए। और ये वैकेंसी जो रहने वाली है वो बीस हज़ार सैलरी पे रहने वाली है, क्योंकि डेफिनेटली ऐसी कोई वैकेंसीज होती है तो डेफिनेटली उनको आगे कर दिया जाता है, एक्सटेंड कर दिया जाता है। तो आप स्किप ना करें और इस वैकेंसी को ज़रूर फिलफुल करें, ठीक है। और ऐसी छोटी बड़ी वैकेंसी के लिए चैनल को ज़रूर प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से जब परफॉर्मा ले सकते हैं और कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, वहाँ से आप परफॉर्मा सेंड कर दूंगा मैं आपको, डेफिनेटली आप मैसेज कर सकते हो। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, love you all, bye friends.